बार्बी डॉल स्टोरी अरे भाईया, आप क्यों सो रहे हैं? उट जाएे नहीं दीदी, मैं सो नहीं रहा हूँ बस आराम कर रहा हूँ अरे उठिये ना, कब से आप लेटे हुए हैं? आपको क्या भूग नहीं लगी? हाँ, भूग तो बहुत जोरोगी लगी है चलिए उड़ जाएे हम लोगों को बजार भी तो जाना था अच्छा बाबा, उड़ जाता हूँ पर मुझे कुछ खाने के लिए दे दो या पहले एक अप चाही दे दो अच्छा ठीक है मैं जल्दी से खाना बना लेती हूँ दीदी, चलिए हम लोग खाना ही बना लेते हैं बच्चो, तुम यही रहना बाहर मत जाना आज हम लोग ट्रेक्टर खरीदने जाने वाले हैं नईया ट्रेक्टर ओ, नईया ट्रेक्टर चलो अच्छा है दीदी आजाएए भाबी क्या बनेगा मैं सोच रही हूँ क्यों ना हामा सबजी और चावल ही बना लेते हैं जो बहुत जल्दी बन जाएगा हाँ भाबी मैं आपकी मदद कर देती हूँ सबजीया काटने में उसके बाद फिर मैं जोला जला लूँगी हाँ ठीक है दीदी आएए बैठिये हम लोग सबजीया काट लेते हैं हाँ मैं ने के लिए कुछ लाती हूँ लाएए दीदी मैं सोच रहे थे क्यों ना हम लोग पास बाले किट में चले मैंने सुना है वहाँ सेल लगी हुई है अच्छा भापी तब तो हम अब जरूर चलेंगे पर बच्चो को कौन देखेगा मैं इनको बोलूँगी कि आप घर पर रहके बच्चो को देख लीजे हाँ ये बात तो बहुत अच्छी है हम लोग कल ही मार्केट चलेंगे हाँ ठीक है मुझे ना कुछ कपड़े लेने है मुझे भी नए कपड़े लेने है ठीक है हम बच्चो के लिए भी कुछ ले लेंगे हाँ दीदी बहुत सारी शॉपिंग करेंगे घर के लिए भी ठीक है अच्छा मैं जल्दी से चूला जला लेती हूँ भाबी नहीं तो भाईया को बहुत देर हो जाएगी माचिस कहां है भाबी वहीं देखे दीदी मैंने वहीं रखी थी अच्छा मिल गई हाँ मैं जल्दी आग दिला देती हूँ और कुछ भी बनाना है क्या भाबी नहीं बस सब्जी चावल ये लिजे आख तो जल गई मैंने इसमें तेल भी डाल दिया है कडाई गरम हो रही है लाइए मुझे सब्जिया दीजे मैं इसमें सब्जी डाल कर जल्दी सब्जी बना देती हूँ हाँ दीदी ये लिजे सब्जिया तो कटी हुई है अरे वाँ सब्जी तो बना भी सुरू हो गई दीदी आप जब भी सब्जिया बिराती है सबको सब्जी बहुत पसंद आती है अच्छा भापी ये तो अच्छा है कि बच्चों को सब्जिया पसंद आ जाती है बच्चों की आवाज नहीं आ रही है इतना देर से इतना सांती से बटे हुए हाँ लगता है दोनों इसमें खेर रहे थे गुडिया आवाज दे रही है लगता है उसको भूख लगते ही होगी बहुत देर भी तो हो गई है बाबी सबजी तो बनने ही वाली है मैं क्या चावल भी चुड़ा दू नहीं दीदी मैं चावल बना लूँगी अड़ी बुआ आप सबजी बना रही है मुझे आपके से बनी हुई सबजी बहुत पसंद है ये बहुत अच्छी बनती है अच्छा गुडिया तब मैं बहुत सारी सबजी तुमको खाने के लिए दूँगी वाँ बहुत मचा आएगा मुमी मुझे बहुत भूख लगी है मुझे जल्दी खाना दे दूना हाँ सबजी बस बन ही गई है जल्दी से खाना दे देंगे हम तुमको अच्छा बाबी ये सबजी तो बन गई आप चावल चड़ा देजे ठीक है दीदी सबजी उतार देजे चावल भी जल्दी ही बन जाएगा इस चावल को बनाने में ज़्यादा वक नहीं लगता गुडिया तुमको बहुत भूख लगी है तो तुम बिस्किट खालो नहीं मामा मुझे सिफ खाना ही खाना है ठीक है तुम दूनों अंदर जाकर बैठो मैं बॉख को लेकर के खाना लेकर अंदर आती हूँ ठीक है ममी मुनी चलो हम लोग अंदर शलते हैं मुनी अंदर जाओ पापा के पास जाकर बैठो मुमो मुझे भूख लग रही है हाँ हाँ हम खाना लेकर आवी आते दीदी आप खाना निकाल देजे अरे वाँ आज ख्या बन रहा है देखेगा दीदी जब खाना लेकर आईगी हाँ मुझे बहुत भूक लगी है बहुत देर हो गई भाईया ये लिजे मैंने आपके लिए पहले ही खाना निकाल दिया बच्चों तुम लोग भी खाना खालो हाँ बुआ हमको भी बहुत भूक लगी है बुआ ये तो बहुत अच्छा है बहुत अच्छी सबजी बनी है चलो अच्छा है तुमको सबजी पसंद आई हाँ बुआ हम लोग बजार जाने वाले हैं दीदी हाँ मुझे पता है हम लोग ट्रैक्टर लेने के लिए निकलने ही वाले हैं ठीक है भाबी मैं बच्चो को देख लूँगी आप लोग चले चाहिए ठीक है बच्चो पुआ को परिशान मत करना लाओ मैं बच्चो को खाना खिला देती हूँ ठीक है मैं जाकर तयार हो जाती हूँ हाँ तुम जल्दी करो बहुत देर हो रही है हम लोगों को जल्दी निकलना होगा सुबह ही फोन आया था और अभी तक हम लोग घर में ही है हाँ मैं जाती हूँ जल्दी आना बहुत देर मत करना ठीक है मैं तयार हो जाती हूँ जल्दी से चाहिए भापी आप तयार हो जाए है हाँ मुझे बाल बनाने है अपने ठीक है जल्दी जाहिए और जल्दी से मैं बच्चों को खाना खिला देती हूँ चलो मैं अभी आती हूँ आओ बच्चों मै कुई को परिशान मत करना हम जल्दी ही बाजार से वापस आ जाएंगे नया टैक्टर लेकर हाँ ममझी ठीक है अर्ड़ी करो देर हो रही है हाँ बस मैं बैग ले लू पैसे ले लिये ना हाँ मैं पैसे ले लिये है ठीक है जल्दी करो अब हम जल्दी चलते हैं तुम बहुत देर कर रही हो अरे हाँ पता है मुझे कि मैंने आज थोड़ा जादा वक्त लगा दिया पर कोई नहीं हम जल्दी ही पहुंच जाएंगे बाई बच्चो हम लोग अभी आते हैं अरे ये रास्ता बस थोड़ा ही दूर तो है बहुत दूर तो हमको जाना नहीं है हाँ ये भी ब अरे वह हुँझ आप लोग चाहे तो टेक्टर देख सकते हैं आईए ने हम लोग अपना टेक्टर देख लेते हैं वागई ये तो इतम brand new है, कितना सुन्दर भी है वागई, कितना बड़ा है अरे वाँ, इसका color भी तो बहुत अच्छा है हाँ, red color मुझे पहले से ही पसंद था इसलिए मैंने red color ही order पिया था ओ, ये तो अच्छा है, बच्चों को भी red color बहुत पसंद है अरे वाँ, कितना सुन्दर है ये तो और इसमें trolley भी लगी हुई है हाँ, इसलिए मैंने इसको book कराया मुझे फसल लाने में भी तो असानी होगी हाँ, ये भी best सही है चलिए हम इसका payment कर देते हैं बाई साब, हमको इसका payment कहा करना होगा? ये ही करना होगा counter पर हाँ, ठीक है, तो ये पैसा ले लिजे पैसा निकाल दो, हम दे देते हैं ये लिजे, आपका कैस्परिमेंट हम कर चुके हैं आप गाड़ी को डिलेवर करा देजीगा हाँ, मैं साम तक tractor पहुचा दूँगा अरी, मुमी पापा आ गए हाँ, बच्चो हम आ गए अब जल्दी, टेक्टर आएगा अरे, अराम से ले कर जाना कोई तिकत नहीं होनी चाहिए ठीक है अरी, मुमी, कब टेक्टर आएगा अरे, वो देखो मुमी टेक्टर आ गया ये राइट कलर कर टेक्टर क्या हमारा ही है हाँ, बच्चो, वही हमारा टेक्टर है चलो, बाहर चलो, देखते है अरे, वाँ, ये तो बहुत सुन्दर है और कितना बड़ा है मुनी, देखो ना, कितना सुन्दर टेक्टर है ये हाँ, वागई मैं इसमें बैटूंगी पापा हमको इसमें बैठा दी जिना प्लीज आये न जल्दी दीदी आये न टेक्टर देख लिजे हाँ मैं आती हू भाईया पापा प्लीज हमको इसमें बैठा दी जिना अरे रुको मैं भी बैठा दूँगा वाके भीया ये इसका कलर और डिजाइन बहुत अच्छी है तो बहुत अच्छा लग रहा है हमारे पुराने टेक्टर से तो ये बहुत ज़्यादा ही सुन्दर है हाँ दीदी इसलिए मैंने इसको बुक कराया अरे वाँ कितना मज़ा रहा है हाँ पापा बहुत मज़ा रहा है रड़ी हम लोग तो पहुँच पी गए पापा हम लोग को नीचे उतारिये ना मम्मी प्लीज हाँ मैं आ रहा हूँ मैं नीचे उतार देता हूँ रुको मैं बच्छों को नीचे उतारू मुनी तुम यहां रुको आओ गुडिया चलो आप दोनों अंदर चलो कैसा लगा वागई बहुत अच्छा था ये टेक्टर तू बहुत अच्छा प्लेज सब्सक्राइब पर मोर वीडियोज